जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे महालक्ष्मी व्रत में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, ये सोलह दिनों का बहुत लंबा व्रत होता है, इसलिए बहुत लोगों का ये सवाल है कि क्या इस व्रत में नमक का सेवन किया जा सकता है या नहीं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में महालक्ष्मी व्रत में खान पान कैसा होना चाहिए इसकी जानकारी दूंगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सोलह दिनों तक चलने वाला महालक्ष्मी व्रत भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि से प्रारंभ होकर अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि तक चलता है। मान्यता है कि ये व्रत सोलह दिन तक किया जाता है, लेकिन कुछ लोग अंतिम दिन व्रत रख कर भी इस नियम का पालन करते हैं। वहीं कुछ लोग तीन दिवसीय व्रत भी रखते हैं। इसमें प्रथम दिन और आठवें दिन जब पूर्णिमा तिथि पड़ती है और आखिरी यानी सोलहवें दिन इस व्रत को किया जाता है। तीन दिनों तक ये व्रत किया जाता है, या इसके अलावा बहुत से लोग सोलह दिनों का भी व्रत रखते हैं। तो जैसी आपकी इच्छा हो आप उस तरह से महालक्ष्मी का व्रत संपन्न कर सकते हैं। दोस्तों, महालक्ष्मी का व्रत मीठा रखा जाता है। इस व्रत में नमक का सेवन वर्जित होता है, लेकिन जो लोग सोलह दिनों का व्रत रखते हैं तो उनके लिए बिना नमक के सोलह दिन पार करना आसान नहीं होता है। ऐसे में कोई भी हेल्थ इशू हो सकता है, तो आप इस स्थिति में सेंधा नमक खा लें। व्रत वाला नमक खाने में कोई भी परेशानी नहीं है। बस ध्यान रखें कि भूल कर भी आप सफ़ेद नमक का इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा इस व्रत में फलाहार करना चाहिए। सुबह की पूजा करने के बाद आप जूस, दूध, चाय, पानी, फल, ड्राई फ्रूट्स आदि ले सकते हैं और शाम की पूजा के बाद आप फलाहारी भोजन कर सकते हैं। इसमें कोई भी समस्या नहीं है। आप इस व्रत में कुट्टू व सिंघाड़े के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप कुट्टू व सिंघाड़े के आटे की पूड़ी, पराठा, रोटी, बर्फ़ी, पकौड़ी आदि बनाकर भी खा सकते हैं। इसके अलावा सब्जियों में आप आलू, अरबी, कच्चा केला, जमीकंद, खीरा, टमाटर, धनिया, हरी मिर्च आदि का इस्तेमाल कर सकते हैं। और फलों में आप मौसमी फल खा सकते हैं। इसमें सेब, अनार, आम, तरबूज, खरबूजा। बस ध्यान रखें कि आप खट्टे फलों का सेवन ना करें। ड्राई फ्रूट्स में भी आप मखाना, बादाम, काजू, किशमिश, गरी, इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल किया जा सकता है।
इसके अलावा समा के चावल की खीर या खिचड़ी बनाकर भी खाई जा सकती है। इसके अलावा जो लोग व्रत में साबूदाने का इस्तेमाल करते हैं तो वह लोग साबूदाने की खीर, खिचड़ी या साबूदाना बड़ा बनाकर भी खा सकते हैं। इसके अलावा व्रत में आप डेयरी प्रोडक्ट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आप दूध, दही, खोए की मिठाई, खोया, ये सभी चीज़ें खाई जा सकती हैं। इसमें कोई भी परहेज नहीं है। और बात करें कि व्रत का खाना किस तेल में बनाना चाहिए तो दोस्तों भूल कर भी व्रत का खाना आप सरसों के तेल में ना बनाएं। आप व्रत का खाना या तो देसी घी में बनाएं या फिर आप मूंगफली के तेल या बादाम के तेल का इस्तेमाल करें। इस बात का ध्यान रखें। इसके अलावा इस व्रत में आप आलू का हलवा या शकरकंद का हलवा भी बनाकर खा सकते हैं। लौकी या कद्दू की खीर या हलवा बनाकर भी खाया जा सकता है। इसके अलावा आप राजगिरे के आटे की रोटी, पराठा, पूरी, हलवा आदि बनाकर भी खा सकते हैं। चलिए अब जानते हैं कि इस व्रत में क्या नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, इस व्रत में आप अन्न का सेवन ना करें। आप सिर्फ एक टाइम फलाहारी भोजन ग्रहण करें और दिन में फलाहार करें। इसके अलावा भूल कर भी इस व्रत में नमक का सेवन ना करें। अगर ज़रूरत पड़े तो सिर्फ व्रत वाले नमक यानी सेंधा नमक का इस्तेमाल करें। इसके अलावा सरसों के तेल में खाना ना पकाएं। और व्रत के 16 दिनों में घर में मांस, मदिरा, अंडा, मछली इन सब का भी सेवन वर्जित होता है। इसके अलावा इन 16 दिनों में प्याज, लहसुन का भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। हो सके तो इस दौरान दुर्गंध वाली चीज़ें, मूली आदि भी नहीं खानी चाहिए। इसके अलावा नींबू का भी इस्तेमाल ना करें। खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।